STET अभ्यर्थी इन दोनों काफ़ी परेशान दिख रहे हैं, फॉर्म आ गई है और इस तरह से जल्दबाजी में फॉर्म आई है कि वो काफ़ी घबराए हुए हैं। आपको बता दें 2012 में फॉर्म आई थी, उसके बाद 2019 में आई और इस बार 2023 में आई। इस तरह से जल्दबाजी फॉर्म लाना और भरना, और आपको बताया जिस समय से कोरोना काल चल रहा था तो सेशंस काफ़ी लेट हुए हैं, लेकिन फॉर्म्स में जितने सारे इंस्ट्रक्शन दिए हैं उसमें कुछ और ही कह रहा है कि ओरिजिनल चाहिए और क्या कुछ चाहिए। चलिए इस तमाम मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ Navin Sir जुड़े हुए हैं। हम पूछते हैं क्या कुछ बात है STET अभ्यर्थियों के लिए कि और इतने घबराए हुए क्यों हैं। सर, कोरोना काल चल रहा था जिसकी वजह से सेशंस काफ़ी लेट चले हैं और STET अभ्यर्थी काफ़ी परेशान भी हैं, तो क्या कुछ कारण है जिसकी वजह से वो परेशान हैं?
कोरोना काल की यहाँ पर बिल्कुल भी बात नहीं है। आ, सर आ, ये समझिए कि सरकार की कहीं ना कहीं लापरवाही कहें या पता नहीं आ, कोई नेक इरादा है या नहीं है, इस बात को लेकर के आप आ, बात को आगे बढ़ा सकते हैं, क्योंकि जिस हिसाब से अभी STET की वैकेंसी दी गई है तो अपने आप में ये बड़ी प्रश्न चिन्ह खड़ा करती है कि इतनी सरकार को हड़बड़ाहट क्यों, क्योंकि आप चाहते तो एक दो महीना पहले STET निकालते और एग्ज़ाम लेकर के रिजल्ट दे करके इसी वैकेंसी में इन बच्चों को भी आप शामिल करते, क्योंकि आपको पता था कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है और STET के ओवरऑल अभ्यर्थी कितने हैं जो इस बार एग्ज़ाम दे रहे हैं। तो जब कमी सीट तो वैकेंट रह जाना है ये तय है, क्योंकि उतने अप्लीकेंट नहीं है जितनी वैकेंसीज हैं आपने निकाली है। तो आ, कुछ दिन पहले किए होते तो शायद इसका रिजल्ट एक अलग होता, लेकिन जब 24 को बच्चों को एग्ज़ाम देना है और आप 12 दिन पहले वैकेंसी निकालते हैं, 23 तारीख को एग्जाम से एक दिन पहले लास्ट डेट करते हैं, तो स्वाभाविक है कि प्रश्न चिन्ह इस पर लगना ही लगना है। अब सवाल ये उठता है कि अभ्यर्थी जो फॉर्म भरेंगे उनके साथ क्या परेशानियां इस बीच में आनी है। तो सबसे पहला परेशानी ये आनी है कि एग्ज़ाम 24 को देंगे, क्या वो एग्ज़ाम की सीरियसली तैयारी करें कि फॉर्म इस बीच में भरें जा करके, क्योंकि आपको मालूम है कि बिहार से जितनी भी फॉर्म निकलती है वो भरना कितना कष्टकर होता है। इतने तरह के सर्टिफिकेट खोजेंगे, उसमें ओरिजिनल सर्टिफिकेट चाहिए, तो स्टूडेंट हमेशा सर्टिफिकेट के मामले में पहले से अपडेट एकदम नहीं रहते हैं। हंड्रेड परसेंट की वैकेंसी एकदम निश्चित डेट है, आनी है, उसके पहले हम सर्टिफिकेट गैदर करके रखें। तो आपकी वैकेंसी 2012 आई, 19 आई, 23 आई, तो पाँच साल पे आप वैकेंसी निकालते हैं और अचानक निकालते हैं। तो अगर आप जाएंगे यूनिवर्सिटी सर्टिफिकेट निकालने के लिए तो कम से कम 15-20 दिन तो आपको ऐसे ही समय लग जाना है। ऊपर से अभी जो एग्जाम होना है उसमें आप अपेयरिंग वाले को भी मौका दिए, तो यहाँ पर क्यों नहीं ग्रेजुएशन अपेयरिंग, पीजी अपेयरिंग वाले को मौका मिले, बीएड अपेयरिंग वालों को मौका मिले। निश्चित रूप से इन स्टूडेंट को मौका मिलना ही चाहिए। आप ईयर बाय ईयर लगातार वैकेंसी देते रहती तो आप मौका नहीं भी देते तो एक तरीके से चलता चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट ईयर में बच्चे शामिल हो जाएंगे। लेकिन जब आप वैकेंसी रेगुलर नहीं दे रहे हैं तो अपेयरिंग वाले को तो मौका देना ही चाहिए। इसके अलावे अभी आप देखेंगे सर्टिफिकेट नंबर का इशू है, इसके अलावे देखेंगे कि बहुत एज का इशू है बहुत छात्रों के साथ में, इसके अलावे में लेट सेशन का इशू है, इसके अलावे इतनी जल्दी लास्ट डेट समाप्त किया जा रहा है, उससे रिलेटेड इशू है। कम से कम महीना दिन तो फॉर्म भरने का डेट होना ही चाहिए और कोई भरोसा नहीं है जिस तरह की चर्चाएँ चल रही है। अप्रैल बताया जा रहा है कि सितंबर सेकेंड वीक में मे बी के एग्जाम ले ले, लेकिन इतनी जल्दी कैसे एग्जाम संभव है? तो समस्याएँ बहुत सारी है। स्टूडेंट इस मामले को लेकर के बहुत नाराज़ चल रहे हैं। हम लोग तो लगातार स्टूडेंट को तैयारी कराते हैं, पढ़ाते हैं, तो हर स्टूडेंट आकर के अपनी चिंता जाहिर करते हैं। तो चिंता इसलिए जाहिर हम लोगों के पास करते हैं तो गुरु मानते हैं अगर हम अधिक से अधिक स्टूडेंट को पढ़ाते हैं तो वो किसके पास बात लेकर के जाए, बात यहाँ कोई सुनने वाला है नहीं। लगातार बच्चे आयोग का चक्कर लगाते हैं। अभी ये Bihar school examination board exam conduct कर रही है, बोर्ड जाते हैं तो सही जानकारी बच्चों को नहीं मिल पाती है। और उसमें भी आप देखेंगे कि स्टेट में और भी कई सारे मुद्दे मुद्दे हैं। जो स्टूडेंट एबल भी हैं फॉर्म भरने के, तो उनके साथ भी दिक्कत यह है कि कम्बिनेशन का प्रॉब्लम है कि कम्बिनेशन का क्लियरिटी 100% नहीं है कि साइंस टीचर का क्या मतलब होता है। इसमें दो ही टीचर, फिजिक्स टीचर अलग से नहीं होता है, केमिस्ट्री टीचर अलग से नहीं होता है। जब भी होता है साइंस टीचर होता है, मैथ टीचर होता है। तो साइंस टीचर की जब भी बातें होती है बायो केमिस्ट्री का कम्बिनेशन की बातें होती है, और मैथ टीचर में मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री की बातें होती है। तो सवाल होता है कि बहुत स्टूडेंट कन्फ्यूज होकर के आते हैं, सर हमारा फिजिक्स है, क्या हम साइंस टीचर के योग्य हैं? तो जब यहाँ पर रहने वाले बच्चे कन्फ्यूज हैं तो सुदूर गाँव देहात बाहर रहने वाले तो बच्चे और ज़्यादा कन्फ्यूजन में होंगे। इसलिए बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड को पूरी तरीके से क्लियर करना चाहिए कि सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन, चाहे वो सोशल साइंस हो, साइंस हो या मैथ हो, कॉम्बिनेशन किस अनुरूप रहना चाहिए, तो ये पूरा क्लियरिटी इसमें होनी चाहिए। और single subject Hindi, English, Sanskrit, वहाँ तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कॉम्बिनेशन वाला में खासा प्रॉब्लम है। और आप देखेंगे कि जब भी बिहार की कोई भी फॉर्म भराती है तो इतना ज़्यादा फी स्ट्रक्चर रहता है। अभी दोनों फॉर्म भरने में आपका ग्रेजुएशन लेवल और पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल 1200 या 1400 रुपया लग रहा है। अब आप देखिए कि बिहार ऐसे प्रदेश में जहां मैक्सिमम स्टूडेंट एकदम साधारण तबके के होते हैं, निम्न फैमिली से होते हैं, निम्न मध्यम वर्गीय परिवार से होते हैं, एक एक फॉर्म भरने में अगर हज़ार प्लस रुपया लगता है, बारह सौ पंद्रह सौ रुपया लगता है, वो तो ऐसे अब डायरेक्ट लग रहा है। लेकिन दौड़ धूप में कितना पैसा खर्च होता है, यूनिवर्सिटी दौड़ना पड़ेगा तो यूनिवर्सिटी में भी लोग से रेटिंग कराया जाता है कि नहीं अर्जेंट लेना है तो पाँच हज़ार रुपया देना ही पड़ेगा, इतना लेना है तो दो हज़ार रुपया देना ही पड़ेगा। तो ये लगातार इनकी मजबूरियों का भी फ़ायदा हर जगह उठाया जाता है। तो मुद्दे बहुत सारे हैं, हम तमाम छात्रों से भी ये गुजारिश करना चाहते हैं कि अगर फॉर्म आप भर रहे हैं तो पूरी जानकारी लेने के बाद ही आप फॉर्म भरें और अच्छे से एक एक चीज़ की जानकारी ले लें, यानी कि बाद में चल करके आपको परेशानी हो जाए। और सरकार से भी ये गुजारिश करना चाहते हैं कि जो भी लूप होल है जिस कारण से मैक्सिमम स्टूडेंट को दिक्कत हो रही है, निश्चित रूप से उन दिक्कतों पर ध्यान दिया जाए, क्योंकि ये आपके ही बच्चे हैं, आपके ही राज्य के बच्चे हैं और आपके ही भविष्य हैं, तो इनको इग्नोर करना सर्वथा उचित नहीं है।
बिल्कुल। तो STET अभ्यर्थियों से साफ यही कहना है कि अभी आप घबराएं नहीं, जितने भी फॉर्म्स आए हों उस पर इंस्ट्रक्शन अच्छे से देखें ताकि आगे जाके आपको समस्या ना झेलनी पड़े। और सरकार की बात करें तो सरकार को भी ये सब चीज़ देखना चाहिए, क्योंकि फॉर्म इतना लेट लेट आ रहा है, ऊपर से इस तरह से जल्दबाजी सही नहीं रहेगा स्टूडेंट्स के लिए। तो देखना ये है कि सरकार आगे क्या करती है। बने रहिए kashish news के साथ, मैं काजल सर्वेश।